नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम सप्तमी कक्षा का द्वितीय भाग का तृतीय अध्याय स्वावलंबनम पाठ को जानेंगे। स्वावलंबनम अर्थात आत्मनिर्भर। आप सभी अपनी उत्तर पुस्तिका और कलम को साथ में लेके बैठिएगा और कठिन शब्दों को अपनी उत्तर पुस्तिका में अवश्य लिखिएगा। स्वावलंबनम आत्मनिर्भर अर्थात अपने आप अपने कार्य को स्वयं करना। कृष्णमूर्ति श्रीकंठश्च मित्रे आस्तम। कृष्णमूर्ति और श्रीकंठ दो मित्र थे। श्रीकंठस्य पिता समृद्ध आसीत्। श्रीकंठ के पिता समृद्ध थे। समृद्ध अर्थात धनी। अतः तस्य भवने सर्वविधानि सुख साधनानि आसन्। इसीलिए उसके भवन में, उसके घर में सुख के सभी साधन थे। तस्मिन् विशाल भवने चत्वारिंशत् स्तंभाः आसन्। उसके विशाल भवन में, उसके विशाल घर में चत्वारिंशत्, चत्वारिंशत् यानी कि चालीस, उसकी चत्वारिंशत् स्तंभ थे। उसके विशाल भवन में चालीस खंभे थे। तस्य अष्टादश प्रकोष्ठेषु पञ्चाशत् गवाक्षाः, चतुश्चत्वारिंशत् द्वाराणि, षट्त्रिंशत् विद्युत् व्यंजनानि च आसन्। उसकी अठारह प्रकोष्ठेषु, प्रकोष्ठ कमरे, उसके अठारह कमरों में पचास खिड़कियां थी, चौवालीस दरवाजे थे और छत्तीस थर्टी सिक्स बिजली के पंखे थे। तत्र दश सेवकाः निरन्तरं कार्यं कुर्वन्ति स्म। वहां पर दस सेवक निरंतर लगातार कार्य करते थे। परम कृष्णमूर्ते माता पिता च निर्धनो कृषक दंपति। परंतु कृष्णमूर्ति के माता और पिता निर्धन किसान दंपति थे। तस्य गृहम् आडंबर विहीन साधारण च आसीत्। उसका घर आडंबर विहीन, इन सब चीजों से रहित और साधारणता। एकदा श्रीकंठ तेन सह प्रातः नववादने तस्य गृहम् अगच्छत्। एक बार श्रीकंठ उसके साथ, किसके साथ? कृष्णमूर्ति के साथ, प्रातः नववादने सुबह नौ बजे उसके घर आया। तत्र कृष्णमूर्ति तस्य माता पिता च स्वशक्त्या श्रीकंठस्य आतिथ्यम् अकुर्वन्। वहाँ पर कृष्णमूर्ति और उसके माता-पिता ने अपने सामर्थ्य के अनुसार श्रीकंठ का अतिथि अतिथि सत्कार किया। एतत् दृष्ट्वा श्रीकंठ अकथयत्। यह देखकर श्रीकंठ बोला, मित्र, अहं भवतां सत्कारेण संतुष्टो अस्मि। हे मित्र, मैं तुम्हारे सत्कार से बहुत संतुष्ट हूँ। केवलम इदमेव मम दुःखम यत् तव गृहे एको अपि भृत्य नास्ति। हे मित्र, तुम्हारे अतिथि सत्कार से मैं बहुत संतुष्ट हूँ। केवल मेरा यही दुख है कि तुम्हारे घर पर एक भी सेवक अर्थात नौकर नहीं है। मम सत्काराय भवतां बहु कष्टम जातम। मेरे अतिथि सत्कार में तुमको बहुत ज़्यादा कष्ट हुआ होगा। मम गृहे तो बहवः कर्मकाराः सन्ति। मेरे घर में तो बहुत सारे काम करने वाले लोग हैं। तदा कृष्णमूर्ति अवदत्। तब कृष्णमूर्ति कहने लगा, हे मित्र, मामपि अष्टौ कर्मकाराः सन्ति। मेरे भी आठ सेवक हैं, कर्मकरा हैं। मेरे भी आठ सेवक हैं। ते चे, ते च द्वौ पादौ, द्वौ हस्तौ, द्वे नेत्रे। वे है मेरे दो पैर, दो हाथ, दो आँखें। अब हम पृष्ठ को पलटेंगे। द्वे श्रोत्रे इति और दो कान है। अब कृष्णमूर्ति ने जब उससे प्रश्न किया कि तुमने जब मेरा अतिथि सत्कार किया होगा तो तुम्हें बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ हुई होगी, तुम्हें बहुत ज़्यादा कष्ट हुआ होगा। तब कृष्णमूर्ति ने कहा, हे मित्र, मेरे भी आठ नौकर हैं, जिसमें दो पैर, दो हाथ, दो नेत्र और दो कान हैं। एते प्रतिक्षणम मम सहायका, ये हर समय मेरी सहायता करते हैं। किंतु तव भृत्याः सदैव सर्वत्र च उपस्थिता भवितुं न शक्नुवन्ति। किंतु तुम्हारे सेवक तो हमेशा सभी जगह उपस्थित तो नहीं हो सकते होंगे। त्वं तु सर्वकाराय भृत्या अधीनः। तुम तो सभी कार्यों के लिए अपने सेवकों के अधीन हो। यदा यदा ते अनुपस्थिताः तदा तदा त्वं कष्टम् अनुभवसि।
जब जब वे अनुपस्थित होते होंगे, तब तब तुम्हें कष्ट का अनुभव होता होगा। स्वावलंबने तु सर्वदा सुखमेव। अपने आप आत्मनिर्भर रहने में ही हमेशा सुख है। न कदापि कष्टम भवति, कभी भी कष्ट नहीं होता। श्रीकंठ अवदत्, श्रीकंठ बोला, मित्र, तव वचनानि श्रुत्वा मम मनसि महती प्रसन्नता जाता। तुम्हारी बातों को सुनकर मेरे मन में बहुत ही ज़्यादा प्रसन्नता हुई है, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। अधुना अहमपि सर्वकार्याणि स्वयमेव कर्तुम् इच्छामि। आज से मैं अपने सभी कार्य अपने आप ही करूँगा। भवतु सार्धद्वादश वादनम इदम। ठीक है, अब साढ़े बारह हो गए हैं। सांप्रतम गृहम चलामि, अब मैं अपने घर चलता हूँ। बच्चों, आपने इस पाठ से क्या सीखा? यह सीखा कि हमें किसी पर भी निर्भर नहीं रहना चाहिए, हमें अपना कार्य स्वयं करना चाहिए। सबसे पहले इसके प्रश्न नंबर एक पर आइएगा। प्रश्न नंबर एक है उच्चारणम कुरुतः। उच्चारणम कुरुतः अर्थात हम इस पाठ का उच्चारण करेंगे। पहले संख्या को देखिए, विंशति। विंशति अर्थात बीस, द्वाविंशति बाईस, चतुर्विंशति चौबीस, पंचविंशति पच्चीस, अष्टाविंशति अट्ठाईस, नवविंशति उनतीस, त्रिंशत तीस। ऐसे करके हम इन्हीं सभी संख्याओं के बारे में जानेंगे। द्वात्रिंशत बत्तीस, त्रयस्त्रिंशत चौंतीस, चतुस्त्रिंशत चौंतीस, अष्टत्रिंशत अड़तीस, नवत्रिंशत उनतालीस, चत्वारिंशत चालीस, द्विचत्वारिंशत बयालीस, त्रयश्चत्वारिंशत त्रियालीस, चतुश्चत्वारिंशत चौवालीस, सप्तचत्वारिंशत सैंतालीस, पंचाशत पचास। हमने इस प्रश्न में संस्कृत की संख्याओं के बारे में जाना। अब हम अगले प्रश्न को ध्यान से देखते हैं और समझते हैं।
प्रश्न नंबर दो, अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखत। नीचे जो प्रश्न दिए गए हैं, उनके प्रश्नों के उत्तरों को हम देंगे। पहला प्रश्न, कस्य भवने सर्वविधानि सुख साधनानि आसन्? किसके घर में सुख के सभी साधन थे? श्रीकंठस्य भवने सर्वविधानि सुख साधनानि आसन्। श्रीकंठ के भवन में, भवन घर में सुख के सभी साधन थे। अगले प्रश्न को हम देखते हैं। कस्य गृहे कोऽपि भृत्य नास्ति? किसके घर में एक भी सेवक अर्थात नौकर नहीं था? इसका उत्तर, कृष्णमूर्तेः गृहे कर्मकारः भृत्याः नास्ति। कृष्णमूर्ति के घर में कोई भी सेवक नहीं था। श्रीकंठस्य, अगला प्रश्न, श्रीकंठस्य आतिथ्यम के अकुर्वन्? श्रीकंठ का अतिथि सत्कार किसने किया था? अब इसके उत्तर को देखेंगे। श्रीकंठस्य आतिथ्यम कृष्णमूर्ते पितरौ अकुर्वन्, अर्थात श्रीकंठ का अतिथि सत्कार कृष्णमूर्ति और उसके माता पिता ने किया था। माता पिता शब्द के लिए यहाँ पर पितरौ शब्द का प्रयोग किया गया है। अगले प्रश्न को देखेंगे। सर्वदा कुत्र सुखम, हमेशा कहाँ पर सुख है? उत्तर ध्यान से देखिएगा। सर्वदा स्वावलंबने सुखम, हमेशा आत्मनिर्भर रहने में ही हमें सुख की प्राप्ति होती है। अगले प्रश्न को देखेंगे। श्रीकंठः कृष्णमूर्ते गृहं कदा आगच्छत्? श्रीकंठ कृष्णमूर्ति के घर पर कब आए? इसका उत्तर, श्रीकंठः कृष्णमूर्ते गृहं प्रातः नववादने आगच्छत्। श्रीकंठ कृष्णमूर्ति के घर पे सुबह, प्रातः दिया हुआ, सुबह नववादने नौ बजे आए। अगला प्रश्न, कृष्णमूर्तेः कतिः कर्मकराः सन्ति? कृष्णमूर्ति के कितने सेवक थे? कृष्णमूर्ति अष्टौ कर्मकराः सन्ति, उसके आठ सेवक थे। अब आप सोचेंगे कि उसके घर तो कोई भी सेवक नहीं था। उसके सेवक थे दो आंख, दो हाथ, दो पैर, दो कान। अब अगले प्रश्न पर हम आएंगे।
अगला प्रश्न कह रहा है, चित्राणि गणित्वा तद अधः संख्यावाचक शब्दः लिखत। चित्रों को, चित्र दिए गए हैं, इनको गणित्वा गिनकर इनके नीचे संख्यावाचक शब्दों को हमने लिखना है। अब देखो, इनको हम चित्रों को गिनेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम इनकी संख्या को लिखेंगे। ऐसे ही जैसे कि इसमें मट घड़े बने हुए हैं, अब हम इनको काउंट करेंगे, इनको गिनेंगे और गिनने के पश्चात हम इनकी संख्या को लिखेंगे। गिनने में ये 18 घड़े हैं तो इनका संख्यावाचक शब्द हम लिखेंगे अष्टादश। ऐसे ही अगले चित्र को आप ध्यान से देखें, यहाँ पर आम का फल की चित्र दिया गया है। यहाँ पर आम के चित्रों को जब हम गिनेंगे तो यहाँ पर 21 आम की चित्र जो है वो दिए गए हैं, इसलिए हमने नीचे लिखा है एक विंशति। उसी प्रकार अन्य चित्र को जब हम देखेंगे, यहाँ पर गेंद की तस्वीर जो है वो बनी हुई है। गेंद का चित्र जो है हमें दिखाई दे रहा है। कितनी गेंद के चित्र है? अब जब हम इनकी गिनती करेंगे तो पंचदश। ठीक उसी प्रकार से जब हम अगले चित्र की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर मोमबत्ती बनी हुई है। तो मोमबत्तियों की संख्या है षट त्रिंशत अर्थात छत्तीस। उसी प्रकार अगले चित्र को जब हम देख रहे हैं तो इसमें कैंची बनी हुई है। जब हम इनको, इनकी गणना करेंगे, इनको गिनेंगे तो चतुर्विंशति। ठीक उसी प्रकार अगले चित्र को जो हम देख रहे हैं तो इस इनकी संख्या त्रयस्त्रिंशत, इन पत्तों की जो संख्या है वो है तैंतीस। अब हम अगले प्रश्न को ध्यान से देखेंगे। अगला प्रश्न कह रहा है मंजूषातः, मंजूषात यानी कि जो हमें ये हेल्प बॉक्स जो दिया गया है जिसमें से हम उत्तरों को, समुचित उत्तरों को ढूंढकर अपने रिक्त स्थानों में भरेंगे। मंजूषातः अंकानां कृते पदानि चिनुत। मंजूषा में से सही संख्या को, सही अंक को चुनकर हमने आंसर में, उत्तर में लिखना है। पहला दिया हुआ है अट्ठाईस, अर्थात हम मंजूषा में से अष्टविंशति को हम लिखेंगे। ठीक उसी प्रकार से संख्या दी हुई है तीस, यहाँ पर त्रिंशत जो है वो दिया हुआ है जिसको हम यहाँ पर लिखेंगे। ठीक उसी प्रकार से हम अगले प्रश्न को कर।
अगला प्रश्न क्या रहा है? चित्रम दृष्ट्वा मंजूषातः पदानि च प्रयुज्य वाक्यानि रचयत। चित्र को देखना है और इस मंजूषा की सहायता से हमें वाक्यों का निर्माण करना है। चित्र की सहायता हम इस चित्र में ध्यान से देखेंगे तो एक किसान जो है वो क्षेत्र को यानी खेत को खेत को जोत रहा है। तो जब हमने इनका वाक्य निर्माण किया, एषः कृषकः क्षेत्रं कर्षति। ठीक उसी प्रकार से दो किसान जो है वो खनन कार्य कर रहे हैं। एतौ कृषकौ खनन कार्यं कुरुतः। अन्य चित्र को जब हम देख रहे हैं, एते कृषकाः धान्यम रोपयन्ति। ये जो किसान है ये खेतों में धान को रोप रहे हैं। अब हम अगले प्रश्न को ध्यान से देखेंगे। अधोलिखितानां समय वाचकानां अंकान पदेषु लिखत। अर्थात समय के बारे में हमें इसमें लिखना है। दस बजकर तीस मिनट अर्थात सार्ध दश वादनम। सात बजे है सप्त वादनम। दो बजकर तीस मिनट अर्थात सार्ध द्विवादनम। ग्यारह बजे का जो समय है वो है एकादश वादनम। चार बज के तीस मिनट अर्थात साढ़े चार सार्ध चतुर्वादनम। एक बज के तीस मिनट अर्थात सार्ध एक वादनम। ठीक उसी प्रकार से पाँच बजे का जो समय है वो पंचवादनम। तीन बजकर तीस मिनट अर्थात साढ़े तीन बजे सार्ध त्रिवादनम। नौ बजे नव वादनम। बारह बजकर तीस मिनट अर्थात साढ़े बारह सार्ध द्वादश वादनम। आठ बजे अष्टवादनम। सात बजकर तीस मिनट सार्ध सप्त वादनम। आपने इस प्रश्न में ध्यान से देखा होगा कि जहाँ पर तीस मिनट की आप बात कर रहे हैं, जैसे तीन बजकर तीस मिनट या ढाई, वहाँ पर सार्ध शब्द का प्रयोग किया गया है।
अंतिम प्रश्न ध्यान से समझिएगा। अब इस प्रश्न में कहा जा रहा है मंजूषातः, मंजूषा जो हमें ये सहायता के लिए उपलब्ध कराया जाता है, उसमें से शब्दों को चुनकर रिक्त स्थानों को भरना है। पहला दिया गया है रिक्त स्थान षड ऋतवाः भवन्ति, छह ऋतुएँ होती है। दूसरा देखेंगे ध्यान से, मासः द्वादशः भवन्ति, बारह महीने होते हैं। अन्य एकस्मिन् मासे त्रिंशत् अथवा एकत्रिंशत् दिवसाः भवन्ति। एक माह में, एक महीने में त्रिंशत् अर्थात तीस और या इकतीस दिन होते हैं। अगला देखेंगे, फरवरी मास में सामान्यतः अष्टाविंशति दिनानि भवन्ति। फरवरी मास में, फरवरी के महीने में सामान्यतः 28 दिन होते हैं। बच्चों, आज हमने इस पाठ में संख्यावाची शब्दों अर्थात गिनती के साथ-साथ हमने आत्मनिर्भर रहने का एक बहुत अच्छा तरीका समझा है। अब आप सभी इस पाठ को ध्यान से समझ गए होंगे, ऐसी आशा है। आप सभी का ध्यान से सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।